हेलो दोस्तों, गुड इवनिंग। स्वागत है आप सभी का vivek Mishra trading में। डे सिस्टर हम लोग जिस कंपनी के ऊपर अपडेट लेने वाले हैं HFCL limited है। बहुत लंबे टाइम से मॉनिटर करते हुए आ रहे हैं इसको हम लोग। दोस्तों ये जो ब्रॉडबैंड के लिए केबल यूज़ होते हैं, optical fiber cable, वो ये सेल करती है और बहुत बड़ी मात्रा में 5G के लिए जो इक्विपमेंट यूज़ होते हैं वो भी ये बनाती है कंपनी। तो इस हिसाब से ये काफ़ी महत्वपूर्ण हो जाती है और इसी वजह से हम लोग इसको लंबे टाइम से देखते हुए आ रहे हैं। अच्छा रिटर्न भी बना है, पर कुछ टाइम से जो इसकी मूवमेंट है वो स्लो हुई है। आज इसके क्वार्टर फोर के रिजल्ट आए हैं, तो कैसे आए रिजल्ट उसको हम लोग इस वीडियो में डिस्कस करेंगे। इसके चार्ट के ऊपर भी बात करेंगे कि किस रेंज में दिखता है खरीदने के लिए और क्या टारगेट इसमें लेके चल सकते हैं। मेरे साथ वीडियो में बने रहिए। जो चैनल पे नए हो चैनल सब्सक्राइब कर लें, नोटिफिकेशन बेल ऑल पे रखें, जिससे आने वाले नेक्स्ट अपडेट आपसे मिस नहीं होंगे। आप टेलीग्राम पे भी ज्वाइन कर सकते हैं NEWS और डिविडेंड अनाउंसमेंट के लिए, लिंक वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। यहाँ पे भी ज्वाइन करिएगा, वीडियो को लाइक करिएगा ताकि ये जो शेयर है वो और लोगों को रिकमेंड हो और वो भी इसमें खरीदारी कर सकें। देखिए दोस्तों, जो HFCL limited है वो सिक्सटी सिक्स रुपीज़ फिफ्टी फाइव पैसे के अराउंड यहाँ पे trade करता हुआ दिखेगा। इसकी परफॉर्मेंस की बात करें दोस्तों तो जैसे कि मैंने कहा कि इस साल कुछ इतना खास इसमें ग्रोथ हमको देखने को नहीं मिला, जबकि हम लोगों ने इससे बहुत रिटर्न बनाया है। तो ये चीज़ एक मैटर करती है। अब यहाँ पे क्यों ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, जैसा कि मैंने इसमें बताया आपको कि ये ऐसे ऐसी चीज़ों में वर्क करती है, इनका भी काम मैन्युफैक्चरिंग और सेलिंग में रहता है, Telecom equipment जो होते हैं, तो इसलिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और फिर उसके बाद जो optical fiber cable है वो भी ये सेल करती है। तो मिला जुला के दोस्तों इनका जो बिजनेस है वो अच्छे ट्रैक पे है और अच्छी डिमांड भी है। और आप लोगों को दिखेगा भी कि जो इनकी कंपनियों की सेल है वो लगातार बड़े-बड़े ऑर्डर इनको मिलते रहते हैं, तो इस वजह से थोड़ा इंपॉर्टेंट हो जाता है। बट क्योंकि पहले तो इनको चीज़ बनानी पड़ेगी तभी तो ऑर्डर रिसीव होगा, तो थोड़ा कम पेमेंट की वजह से अभी जो फाइनेंशियल इसका हम लोग देखेंगे कहीं ना कहीं ऐसा देखने को मिलता है कि ये फाइनेंशियली थोड़ा जूझ रही है, वरना परफॉर्मेंस में अच्छा है, क्वार्टरली रिजल्ट भी मेंटेन कर रहा है, ये एक अच्छी बात होती है। मार्केट कैपिटल देखा जाए दोस्तों तो 9191 करोड़ की है, जो कि बहुत बड़ी मार्केट कैपिटल हो जाती है। बुक वैल्यू इसकी वन की देखने को मिलेगी, ट्वेंटी टू रुपीज़ सिक्सटी पैसे का इसका बुक वैल्यू है। तो बुक वैल्यू से हम लोगों को इस टाइम पे सही रेंज में देखने को मिल जाता है। बारह महीने की बात करें तो सेल में कुछ इतना चेंज नहीं हुआ है, क्योंकि दोस्तों ऑलरेडी इनकी जो डिमांड थी 2021 और 2022 में इतनी ज़्यादा बढ़ी है, मतलब कोविड का फर्स्ट ईयर और सेकेंड ईयर में इतनी ज़्यादा इनकी जो डिमांड है वो इसलिए इंक्रीज देखने को मिलती है।
अब देखिए दोस्तों, यहाँ पे जो मैंने 2021 आपको मेंशन करके बताया है, ये समझिए 1 अप्रैल 2020 से ही हम लोग इसको काउंट कर रहे हैं, ठीक है। मतलब जब भी हम यहाँ पे बात करेंगे तो हमेशा अकाउंटिंग ईयर, फिस्कल ईयर द्वारा ही यहाँ पे चर्चा होगी, क्योंकि हम लोग बिजनेस के तौर पे डिस्कस कर रहे हैं किसी भी कंपनी का फाइनेंशियल कंडीशन के तौर पे, मतलब अकाउंटिंग ईयर के तरह से हम लोग इनको डिस्कस करेंगे, ना कि फर्स्ट जनवरी को, ठीक है। तो उसको आप, इसीलिए मैं जब भी 2021 या 2022 इस तरीके से मेंशन करता हूँ तो मतलब इसमें पूरे वो चार क्वार्टर जो कि अप्रैल 1 2020 से लेके march 2021 के 31 तक के यहाँ पे हमको देखने को मिलते हैं। तो उसी तरीके से नेक्स्ट एफ आई भी रहता है। और अभी ये कंप्लीट जो जो है कंप्लीट हो चुका है 523, जिसका रिजल्ट क्वार्टर फोर था जो अभी आज आया है, उसको हम लोग इसमें डिस्कस कर रहे हैं। ये काफ़ी बेसिक इन्फॉर्मेशन है, इतना अगर नहीं आपको आइडिया लगता है तो ये चीज़ें थोड़ी जानिए अगर आप किसी दूसरी स्ट्रीम से पढ़े हुए हैं, क्योंकि मैंने देखा है दोस्तों जो अब कॉमर्स से हैं, जो मतलब बिजनेस से उनका थोड़ा भी बैकग्राउंड रहता है, उनको तो आइडिया हो जाता है कि मतलब किस चीज़ के ऊपर बात हो रही है। पर बाकी लोगों को मैंने ऐसे देखा है जैसे कि उनको कुछ पता ही नहीं है कि ये सब क्या होता है, तो इन चीज़ों को थोड़ा समझना चाहिए। चलिए हम लोग इसके क्वार्टरली रिजल्ट को डिस्कस करते हैं। तो क्वार्टर फोर का रिजल्ट ये रहा, इसको हम लोग देखेंगे। हम लोग पिछला क्वार्टर भी, क्वार्टर थ्री भी कंपेयर करेंगे दिसंबर वाला, और लास्ट ईयर का भी march से मतलब देखेंगे कि कितना इंप्रूवमेंट है। आपको देखने को मिलेगा यहाँ से, इसके बाद से लॉकडाउन शुरू हुआ था, वहां पे 6 करोड़ का प्रॉफिट दिखेगा, 9 करोड़ का प्रॉफिट दिखेगा। उसके बाद देखिए इनकी डिमांड में कैसे तेजी आई है। जून में स्टार्टिंग का लॉकडाउन, इस टाइम पे कुछ इतना ज़्यादा मतलब सारी चीज़ें बंद हो गई थी, यहाँ तक कि इस टाइम पे IT कंपनियां भी वो आइडिया नहीं लगा पाई कि, कि वर्क फ्रॉम होम वाला सिस्टम कर लेते हैं, क्योंकि इतना बढ़िया इस टाइम तक इतने मतलब अच्छे से कनेक्टिविटी हर किसी के पास नहीं थी जो ऑफिस में वर्क करते थे IT sector में। फिर देखिए यहाँ से इस चीज़ में जो चेंज हुआ है, आप इसकी सेल में देखेंगे 300 करोड़, 1000 करोड़ की मतलब यहाँ पे सेल होती है और यहाँ पे जंप है 300 करोड़ का। उसके बाद देखिए ये सेल में लगातार बढ़ोतरी होती रही और एक टाइम पे आके ये अराउंड हम लोगों को देखने को मिलेगा कि 3191 करोड़ के अराउंड आके ये स्टॉप हो जाता है। और इससे एक आइडिया लगेगा आप लोगों को कि मतलब बहुत बड़ी तेजी से इसमें सेल में वृद्धि हुई और इनका प्रॉफिट मार्जिन भी इसी वजह से इंक्रीज हुआ और इस वजह से आप नेट प्रॉफिट में भी देखेंगे लगातार बढ़ोतरी, 91 करोड़ का इनको प्रॉफिट होने लग गया तीन महीने में। जबकि एक टाइम था दोस्तों, मैं इनका पुराना डाटा देख रहा था तो वहां पे साल में भी इतना नहीं कर पाती थी कंपनी, बड़े मुश्किल से होते थे। तो इससे आपको कंपनी की ग्रोथ का आइडिया लगता है। अब मैं वो यहाँ पे दिखाता हूँ, ये देखिए 2012 में देखिए पूरे साल में इसका 261 करोड़ का बस सेल होता था।
पर उसके बाद देखिए जैसे ही जियो का कह लीजिए या चीज़ें जैसे चेंज हुई हैं 2014 के बाद से ऐसा लग रहा है जैसे इंटरनेट में ही एक तरीके से तेज़ी आ गई है। आप यहाँ पे देखिए 2013 में, उसके बाद ब्रॉडबैंड की जो संख्या है, इन चीज़ों की सेल जो है वो बहुत ज़्यादा इंक्रीज़ हुई है और अब कंपनी के प्रॉफिट में भी आपको दिखेगा नंबर इनका लगातार ग्रोथ में दिखेगा, मतलब नंबर इनके बड़े हो गए। तो इस वजह से जो डिमांड है वो काफ़ी तेज़ी से ग्रोथ हमको देखने को मिलता है और इसी वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और फिर यहाँ पे देखिए ऑलरेडी यहाँ पे मेंशन है किन किन चीज़ों में वाईफाई सिस्टम जो होता है, optical fiber cable होता है, microwave radios, router, internet switch जो होता है, इन सभी चीज़ों को ये कंपनी बनाती है और सेल करती है। Optical fiber cable भी उसमें बहुत इंपॉर्टेंट हो जाता है। अभी भी हर जगह पे optical fiber cable का नेटवर्क नहीं है, पर मेरे लोकेलिटी में काफ़ी सारे जैसे जियो, एयरटेल, यहाँ पे दो तीन लोकल ब्रॉडबैंड है, वो भी नेटवर्क प्रोवाइड करते थे। तो ये सभी जो ये केबल है ये पर्टिकुलरली इन्हीं कंपनियों से बाई करते हैं। ये ठीक है, जैसे कि ये एक Himachal futuristic communication limited है जो HFCL का फुल फॉर्म है। तो यहाँ से ये सब चीज़ें बाई करते हैं और उसके बाद लोगों को चीज़ें अपने थप्पा लगा के सेल करके बेचते हैं। तो अगर इसकी हम लोग चीज़ों के ऊपर बात करें और कंडीशन के ऊपर डिस्कस करें तो इसमें हमको देखने को मिलेगा फिफ्टी सिक्स रुपीज़ के अराउंड सपोर्ट है, बहुत बेहतरीन सपोर्ट है। और उससे पहले अगर आप स्टॉप लॉस के लिए देखते हैं तो साठ रुपये के अराउंड स्टॉप लॉस लगा के आप इसमें खरीदारी के लिए जो है मैं लेबल मेंशन कर देता हूँ, सिक्सटी थ्री से लेके आप इसको सिक्सटी सेवन रुपीज़ के बीच में खरीद सकते हैं। पहला टारगेट ये तो काफ़ी दूर का हो गया, मैं एक उससे पहले का टारगेट मेंशन कर देता हूँ जो कि अराउंड सेवेंटी सिक्स रुपीज़ पे दिखता है, फिर नाइन्टी रुपीज़, फिर वन हंड्रेड फोर रुपीज़ तक के आप इसमें टारगेट लेके चल सकते हैं। इसी प्रकार से अपडेट हो जाएगा HFCL पे। कोई डाउट रहेगा तो कमेंट बॉक्स में पूछिएगा। Thanks for watching video.